नमस्कार व्यूअर्स, आज मैं हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर का एक और टॉपिक जो कि है canal fall, उसके ऊपर डिस्कस करने जा रही हूँ। सो, चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं what is canal fall. So canal fall it is a masonry structure which are constructed to provide the design bed slope of the canal, uh, channel at suitable interval are called canal falls. The canal falls are necessary in the following conditions. So canal falls क्या है? ये एक ऐसा masonry structure है जब हमको कब कहाँ पे ज़रूरत पड़ता है, जब हमारा जो design bed slope of channel, channel जहाँ से हम लोग हम लोग का स्ट्रीम को फ्लो करना पड़ता है चैनल, जैसे कि right side channel, left side channel, जिस चैनल के थ्रू हम लोग वाटर को रिवर से एक्सट्रैक्ट करके फिर उसको इरिगेशन फील्ड या फिर डोमेस्टिक पर्पस में यूज़ कर सकते हैं, तो उस चैनल का bed slope को प्रॉपर प्रोवाइड करने के लिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि ऑलवेज जो नेचुरल हमारा ग्राउंड bed slope है वही हमेशा चैनल का bed slope होगा। तो हमारा according to our needs, according to हमारा इरिगेशन कौन से लेवल पे है, डोमेस्टिक सप्लाई कौन से लेवल पे हमको प्रोवाइड करना है, जिससे कि हम लोग मैक्सिमम वाटर को डिस्चार्ज करा सके, मैक्सिमम रिवर वाटर को एक्सट्रैक्ट कर सके चैनल के थ्रू। तो उस जगह पे जो हमारा नेचुरल जो bed slope है उसको सुटेबल bed slope provide करने के लिए जो स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं, masonry स्ट्रक्चर, उसको canal falls कहा जाता है। सो, हम डायग्राम के थ्रू भी समझेंगे। सो canal falls कहाँ पे नेसेसरी होता है? जबकि when the slope of the ground suddenly changes to steeper slope, the permissible bed slope can not be maintain. जब पर हम लोग का ग्राउंड का स्लोप, क्योंकि ये चूंकि नेचुरल जब ग्राउंड का स्लोप होता है जो नेचुरल है हमारा, एक जगह पहाड़ एक जगह डिजर्ट, जो हम लोग का नेचुरल जो ग्राउंड स्लोप है तो वो, वो उस पर तो हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, तो वो तो नेचुरली बना हुआ है पहले से ही। तो इसको हम लोग अकॉर्डिंग टू our needs इस bed slope को चेंज करने के लिए हम वहाँ पे स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे, that is canal falls. तो यहाँ पे एक जगह पे यूज़ हुआ canal falls की, जहाँ पे ग्राउंड स्लोप हमारा सडनली चेंजेस हो रहा है स्टीपर के तरफ, है ना, ज़्यादा स्टीपर होगा तो ज़्यादा स्पीड में फिर वाटर फ्लो करना शुरू करेगा चैनल से। अगर नेचुरल ग्राउंड स्लोप के अकॉर्डिंग हम लोग चैनल को ले जाए तो, तो इसमें क्या होगा, अगर ज़्यादा जल्दी जल्दी steeper slope water flow करेगा तो वाटर में जितने भी सेडिमेंट्स आ रहे हैं, वाटर का स्पीड बढ़ेगा, सेडिमेंट पार्टिकल्स भी उसके साथ फ्लो होते चले जाएगा, तो वाटर को अपना सेल्फ क्लींजिंग का टाइम नहीं मिलेगा। तो वाटर के जो सेल्फ क्लींजिंग मतलब जो पार्टिकल्स होते हैं बेड पे जो सेटल डाउन होते हैं, एक्सट्रीम स्लोप ना हो जाए, एक्सट्रीम स्पीड ना बढ़ जाए वाटर का, तो ये टाइम नहीं मिलेगा सेल्फ क्लींजिंग प्रॉपर्टी का। Next, when the slope of the ground is more or less uniform. जब हमारा स्लोप ऑफ द ग्राउंड क्या होगा कि बहुत ज़्यादा बहुत मोर और लेस यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म नहीं है, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव है जहाँ पे स्लोप ऑफ ग्राउंड, तो वहाँ भी canal falls का यूज हुआ है। And next is in cross-drainage work when the difference between bed level of canal and that of drainage is small or when the F.S.L of the canal is above the bed level of drainage. तो चलिए देख लेते हैं। ये है हमारा फर्स्ट पॉइंट। ये जो फर्स्ट मैंने बोला when the slope of the ground suddenly changes to steeper. आप देख सकते हैं ये हम लोग का डिजाइन bed slope होना चाहिए था कि धीरे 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 ये क्या हो रहा है, bed slope इंक्रीज कर रहा है, मतलब चैनल फ्लो करने के लिए कि, लेकिन हम लोग अगर ओरिजिनल जो हमारा bed slope अवेलेबल है वो देख सकते हैं अचानक से यहाँ पे इस ये फर्स्ट पॉइंट से देखेंगे तो ये स्टीप होते चल रहा है ग्राउंड का bed slope. तो ये हम लोग का एक्चुअल होना चाहिए था आ, कैसा ना, इसीलिए हम लोग ये जो canal का ये जो फॉल करा रहे हैं इसमें, जिससे कि हमारा स्पीड में अचानक से स्पीड ना बढ़ जाए, हमारा वाटर में सेडिमेंट्स ना आ जाए ज़्यादा, तो इस वजह से प्रॉपर डिस्चार्ज एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम ये जो वर्टिकल ड्रॉप का यूज़ किए हैं, Vertical Fall, इसी को बोला जाता है canal fall. ठीक है, हम देख सकते हैं Vertical Fall या फिर फिल, ये canal fall. तो ऐसे फिर हम लोग का फिर वाटर डिस्चार्ज वाटर जाएगा। ये रहा ओरिजिनल पाथ, जैसे कि हम लोग का जो चैनल का वाटर ट्रेवल करके जाएगा। आप देख सकते हैं ये चैनल का पाथ। ठीक है, ये रहा figure one. Next figure, when the slope of the ground is more or less uniform and the slope is greater than the permissible bed slope. तो चलिए इसका भी डायग्राम देख लेते हैं। ये होगा डायग्राम। तो इसमें हम देख सकते हैं जो ओरिजिनल ग्राउंड स्लोप है ये बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव है, ये यहाँ पे फिर अचानक से इतना ज़्यादा डाउन हो गया, फिर ये तो हम लोग का ओरिजिनल कैसा होगा, होना चाहिए था bed slope, ये जैसे कि वाटर फ्लो कर रहा है, ये रहा, ये होगा हमारा ओरिजिनल। इसको हम लोग को फिलअप करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड पे हम लोग को कुछ अर्थ वर्क फिलअप करना पड़ेगा, है ना, जिससे कि हम इसको एक स्मूथ चैनल या फिर स्मूथ वाटर को पास करा सकें। ये रहा फिगर टू। नेक्स्ट होता है in cross-drainage work when the difference between bed level of canal and that of drainage is small. ठीक है, ये रहा हमारा फिगर थ्री। ये canal का फॉल, ये canal, ये और ये जो अपस्ट्रीम का F.S.L, ये जब हम लोग canal और स्ट्रीम को एक साथ ले जा रहे हैं। इसका एक और नाम होता है जो हम लोग आगे देखेंगे। ये रहा लोकेशन पे। चलिए तो अब कहाँ पे हम लोग canal fall को देंगे, इसको देख लेते हैं कि इस जो location of canal fall mainly depends upon the topography, that is the topography of the country through which the canal is passing. In case of main canal, अब मेन canal के लिए हमको देखना पड़ेगा कॉस्ट ऑफ एक्सकावेशन, जितना हम मतलब अगर हम लोग canal को डाउन कर रहे हैं या फिर हमारा जो ओरिजिनल जो ग्राउंड स्लोप है वो बहुत ज़्यादा मीन्स बहुत ज़्यादा मीन्स ग्रेडियंट में नहीं है, बहुत कम ग्रेडियंट है, तो उसको प्रॉपर ग्रेडियंट प्रोवाइड करने के लिए जिससे कि वाटर एक जगह जम ना जाए, वो इजीली फ्लो कर सके, तो उसके लिए हमको फिल करना पड़ेगा। तो कॉस्ट ऑफ सॉरी एक्सकावेट करना पड़ेगा प्रॉपर वहाँ पे ग्रेडियंट प्रोवाइड करने के लिए। तो cost of excavation versus cost of fill, जो कॉस्ट ऑफ फॉल, ये दोनों का एक्सकावेशन और फिलिंग का जो कॉस्ट है वो हमारा बैलेंस्ड रहना चाहिए। अदरवाइज जो एक्स्ट्रा अर्थ वर्क निकल के आएगा नेचुरल ग्राउंड स्लोप को सुधारने के लिए, उसको फिर वो जो अर्थ वर्क रहता है, वो जो मिट्टी रहेगी ना, उसको फिर दूसरे जगह कहीं फिर ट्रांसपोर्ट कॉस्ट बढ़ जाएगा उसको ले जाके शिफ्ट करने में। तो हम हमारा ऐसा रहना चाहिए, हम लोग का डिज़ाइंड जो चैनल है, डिज़ाइन चैनल पाथ है, ऐसा रहना चाहिए कि जब हम लोग नेचुरल ग्राउंड स्लोप, नेचुरल मतलब जो हम लोग का ग्राउंड है वहाँ से जब चैनल को ले जाए तो नेचुरल ग्राउंड का कट ऑफ, कट है ना, अर्थ का अर्थ एक्सकवेशन, कट ऑफ और फिल, वो दोनों बराबर हो, जिससे कि कोई एक्स्ट्रा ज़्यादा अर्थ वर्क ना बचे, नहीं तो फिर उसको हम लोग को ट्रांसपोर्ट करके अलग जगह में प्लेस करना पड़ेगा, अननेसेसरी उसका एक ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट बढ़ जाएगा। Next transport cost, labour cost, वो अर्थ वर्क को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। नेक्स्ट है in case of branch canal, ये तो हो गया मेन कनाल का। ब्रांच कनाल और डिस्ट्रीब्यूटरी जो कि डायरेक्टली हम लोग का इरिगेशन वगैरह में या फिर जो हमारा कैचमेंट एरिया है, कमांड एरिया है, उसमें वाटर को सप्लाई करने में जो कनाल्स का यूज़ होता है, ब्रांच कनाल या डिस्ट्रीब्यूशन कनाल, उसका लोकेशन क्या होना चाहिए, consideration to command area, command area के पास होना चाहिए, जिससे कि इजीली कमांड एरिया तक मैक्सिमम वाटर को हम डिस्चार्ज कर सके, जिससे कि मैक्सिमम हमारा कमांड एरिया से हम लोग मैक्सिमम आउटपुट मिल सके। तो ये होना चाहिए लोकेशन ब्रांच कनाल्स या फिर डिस्ट्रीब्यूटरी चैनल्स का। नेक्स्ट फिर possibility of combining it, canals का या फिर ये जो फॉल्स है इसको हम लोग अगर पॉसिबली कोई ब्रिज या फिर रेगुलेटर को से कंबाइन करते हैं। मैंने अभी बोला ना ये नेक्स्ट में आएगा, ये रहा जो थर्ड डायग्राम है, ये वाला डायग्राम है, जब ये कनाल और ये एक स्ट्रीम है, ये ब्रिज है, इसको जब दोनों को एक साथ कंस्ट्रक्ट किया जाता है तो इससे लेबर वगैरह बहुत कुछ में इसमें इकोनॉमी मिलता है। मतलब क्या, बहुत चार्ज जो है हमारा वो इकोनॉमिकल होता है, कम खर्च होता है एज कंपेयर टू अलग अलग से हम लोग चैनल का या फिर ब्रिज वर्क का जब हम लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है। सो इफ पॉसिबिलिटी, अगर ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती अब जहाँ से चैनल है या फिर ब्रिज है वहीं से चैनल चैनल या फिर कनाल को ले जाएंगे, अकॉर्डिंग जैसे हमारा चैनल डिज़ाइन हुआ है, अगर उस डिज़ाइन पाथ में ऐसा अगर, अगर हम लोग पाथ सिलेक्ट करते हैं कि उसमें कोई ब्रिज आ रहा है, तो जब वहाँ से ब्रिज और कनाल दोनों एक साथ पास करेंगे तो उससे हमारा वो स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, इकोनॉमिकल, बेटर रेगुलेशन होगा, और उस स्ट्रक्चर को हम लोग बोलेंगे fall regulator with road bridge.
नेक्स्ट, अब कुछ different types of canal falls क्या क्या है। Ogee fall, rapid fall, trapezoidal notch fall, glacis fall, Sarda fall और vertical drop fall, Montague fall, Inglis और बैफल फॉल। ये कुछ टाइप्स है, अ, canal falls का। इसके अलावा भी दो तीन और अदर्स, अ, canal falls के टाइप है, जो कि हम जब आगे इस, अम, ये जो सारे different types of canal falls है इसके ऊपर जब हम क्वेश्चन करेंगे तो वो अदर्स कुछ कुछ जो एक्स्ट्रा फॉल्स है उसको भी मैं, अम, आप लोगों को बता दूँगी। सो, अ, नेक्स्ट चलिए शुरू करते हैं। एक एक हम लोग जितने भी अभी सेवन जो ये, अ, टाइप्स ऑफ फॉल है इसको एक एक को थोड़ा सा डिस्क्राइब कर लेते हैं। So Ogee fall, what is Ogee fall, हम डायग्राम से समझेंगे। Ogee Fall ऐसा ये जो हमारा वाटर आएगा, उसके बाद ये जो स्ट्रीम फ्लो हो रहा है ये है हमारा टॉप ऑफ क्रेस्ट, ये, अ, फॉल का Ogee Fall, ये, ये क्रेस्ट है, क्रेस्ट के ऊपर से वाटर यहाँ से गया फिर डाउन स्ट्रीम में ऐसे फॉल होके जा रहा है। So this is the Ogee fall. In this type of fall and ogee curve, यहाँ पे हम देख सकते हैं यहाँ पे टू टाइप्स ऑफ कर्व है। ये एक है हमारा ये वाला पोर्शन क्या हो गया, ये एक हो गया हमारा कॉनकेव और ये एक, ये एक हो गया हमारा कॉन्वेक्स, ये हो गया कॉनकेव। सो इसमें दोनों कॉम्बिनेशन ऑफ कॉन्वेक्स और कॉनकेव कर्व दोनों होता है, ठीक है। कॉन्वेक्स और कॉनकेव हम देख सकते हैं, ये रहा हमारा कॉन्वेक्स और ये रहा हमारा कॉनकेव डाउनस्ट्रीम है। तो वो दोनों कॉनकेव और कॉन्वेक्स कर्व इसमें यूज किया गया है स्ट्रक्चर को प्रोवाइड करने के लिए to carry the canal water from higher level, from upstream higher level to downstream lower level, ठीक है। ये होगा ऑगी कर्व। तो Ogee Fall में मेन हमको क्या याद रखना है, इसमें कॉनकेव कॉन्वेक्स दोनों कर्व का यूज किया गया है इस फॉल को कंस्ट्रक्ट करने के लिए। That's it. Next हो गया, इसमें हम मैं सब कीवर्ड्स को बता दूँगी जिससे कि क्या होगा, जितने भी टाइप्स के फॉल है हमारा सेवन टाइप्स के फॉल है वो इजीली हमको, अम, माइंड में सेट हो जाएगा कुछ कीवर्ड्स में। तो Ogee Fall में कीवर्ड्स क्या है, convex concave, both curves are used to create the fall. Next is rapid fall. Rapid fall is suitable when the slope of the natural ground is even or long. You can see that the fall is so long, है ना। इसमें क्या है, ground slope is even and long. It consists of sloping gases which varies from 1 in 15 to 1 in 20. These falls are very satisfactory but expensive. तो rapid fall का एक एडवांटेज है, वो नेचुरल ग्राउंड स्लोप को ही, अम, उसमें हम लोग, अ, ब-, नेचुरल ग्राउंड स्लोप को ही फॉलो करते हैं, फॉलो करता है। बट इसमें एक ड्रॉबैक है कि इसमें क्या होता है और डिसएडवांटेज क्या है कि ये एक्सपेंसिव है। तो एडवांटेज क्या हो गया, ये ग्राउंड स्लोप को फॉलो करता है, ये ग्राउंड स्लोप लॉन्ग होता है तो इसमें इजीली वाटर पास कर रहा है, ज़्यादा इसमें, अ, क्या है हमारा स्टोन पिचिंग वर्क वगैरह या फिर एनर्जी डिसिपेशन का आ, इसका झमेला नहीं रहता है। तो इसमें क्या है, मेन है ये ग्राउंड स्लोप को फॉलो करता है, इसमें ज़्यादा एक्सकावेशन फिलिंग वर्क नहीं आता है Rapid Fall का। तो advantage ground slope to follow natural ground slope और डिसएडवांटेज एक्सपेंसिव। तो कीवर्ड्स Ogee Fall का क्या हो गया, इसमें कन्वेक्स कॉन्केव दोनों कर्व का यूज करके इस फॉल को क्रिएट कर जाता है। Rapid Fall क्या हो गया, Rapid Fall यानी इसमें ग्राउंड स्लोप को, जो ग्राउंड स्लोप है नेचुरल ग्राउंड स्लोप, उसी के अकॉर्डिंग इस फॉल को बनाया जाता है। ये एडवांटेज है, बट डिसएडवांटेज क्या है, ये चूंकि लॉन्ग होने की वजह से बहुत लंबा जाता है ये फॉल, ये एक्सपेंसिव हो जाता है। नेक्स्ट फॉलोइंग, सॉरी, ये जो different types of canal fall ही चल रहा है, इसमें सी पॉइंट है Trapezoidal Notch Fall. अब ये Trapezoidal Notch Fall क्या है आता है, इसमें नंबर ऑफ ट्रेपेजॉइडल नॉचेस, ये देख सकते हैं हम लोग डायग्राम में ट्रेपेजॉइडल नॉचेस, इसमें ट्रेपेजॉइडल नॉचेस होते हैं, number of trapezoidal notches. High crested wall across the channel, इसमें क्या होता है, ये नॉच के थ्रू ही वाटर को एंट्री एग्जिट किया जाता है, ये नॉचेस के थ्रू। अब इसमें क्या है, नॉचेस के थ्रू एंट्री या फिर एग्जिट करने के वजह से इसमें प्रॉपर एंट्रेंस होता है। इस वजह से इसमें जो सर्कुलर लिप, जिसके वजह से ये जो फॉलिंग जेट है वो प्रॉपर एक जेट के रूप में, मीन्स प्रॉपर शेप में वो डाउनस्ट्रीम में फॉल करता है। तो it is a smooth entrance. इसमें क्या है मेन एडवांटेज या फिर मेन पॉइंट क्या है, trapezoidal notch, that is the trapezoidal shape. तो ट्रेपेजॉइडल यानी ही इसमें याद आ जाएगा कि ट्रेपेजॉइडल शेप का नॉच होता है जिससे कि स्मूथ एंट्रेंस होता है। नेक्स्ट, और ये बेसिकली ओल्डन डेज में, ये एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन है, what is the mostly used uh, trap, uh, notches from the following option. तो इसमें चार ऑप्शन देके Trapezoidal Notch होगा इसका करेक्ट ऑप्शन। ओल्डन डेज में ये ज़्यादा यूज होता था, क्यों? क्योंकि इसमें स्मूथ एंट्रेंस होता था टू द डाउनस्ट्रीम। नेक्स्ट है ग्लेसिस फॉल। अब ये ग्लेसिस फॉल क्या, क्या होता है, this is provided, it consist of a straight glacis provided after the raised crest. इसमें क्रेस्ट को आप देख सकते हैं थोड़ा सा रेस्ट करके यहाँ पे जो डाउन स्ट्रीम अपस्ट्रीम आ रहा था इससे थोड़ा सा क्रेस्ट को रेस्ट करके उसके बाद वाटर को डाउन स्ट्रीम में फ्लो कराया जाता है। So water cushion is provided on the downstream to dissipate the energy of flow. इसमें वाटर कुशन डाउन स्ट्रीम में तो है to dissipate the energy of flow, but आप देख सकते हैं इस जगह पे, इस जगह पे बहुत ज़्यादा एनर्जी डिसिपेट होने का चांस है ना, है ना, डाउन स्ट्रीम में आके। तो इस जगह का जो फ्लोर है वो बहुत ज़्यादा क्या होगा, डिटोरियोरेट होने का चांस बढ़ जाता है। तो ये एक ग्लेसिस फॉल का ड्रॉबैक रहता है। इसको ये ठीक होता है जाके Montague Fall में, जो कि हम आगे देखेंगे। So straight glacis fall when flumed is called flume type fall.
नेक्स्ट होता है शारदा फॉल या फिर वर्टिकल ड्रॉप फॉल है। ये one of the important canal falls है, आप ट्रिक कर सकते हैं। ये one of the important, uh, vertical, uh, sorry canal falls है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ फॉल में से वर्टिकल ड्रॉप फॉल, इसमें बहुत सारे न्यूमेरिकल्स क्वेश्चंस, सेमेस्टर क्वेश्चंस इससे आता है, तो इसको, अ, अच्छे से, उम, मतलब तैयार करना है कि शारदा फॉल और वर्टिकल ड्रॉप फॉल क्या होता है। It consist of vertical drop wall which is constructed with masonry work. और इसमें इसको ये नाम क्यों पड़ा शारदा फॉल का? शारदा क्योंकि इसमें ये जो है Sharda canal, it is provided on the Sharda canal in Uttar Pradesh, ठीक है। तो शारदा कनाल में जो शारदा कनाल है उसमें इस, अ, फॉल को प्रोवाइड किया जा गया था, तो इसीलिए इसका फर्स्ट प्रोवाइड किया गया था, इसीलिए इसका नाम पड़ा है शारदा फॉल, या फिर इसको वर्टिकल ड्रॉप फॉल भी कहा जाता है। The length of the crest is kept equal to the bed. इसमें लेंथ ऑफ द क्रेस्ट, ये जो क्रेस्ट का लेंथ होता है, ये क्रेस्ट का जो लेंथ होता है, जो length of the crest is equal to the bed width of the canal. जो bed width of the canal है, bed width of the canal, उतना ही लेंथ ऑफ क्रेस्ट रहता है, ठीक है। फिर इसमें two types of crest are used for different discharges. For discharges less than, अगर हमारा डिस्चार्ज 14 क्यूमेक से कम है, रेक्टेंगुलर क्रेस्ट का यूज हो जाता है। और top width is kept equal to, ये टॉप विड्थ कितना होगा फिर point five five under root of D D कितना होता है, ये depth of crest. Okay, so, um, और अगर डिस्चार्ज, और उसमें डिस्चार्ज क्यू कैसे निकालेंगे, 1.835 एल, एल, अ, क्या होगा, L is the length, length of the, uh, this fall, and H, H is the head over the crest, and, uh, B, B, uh, is the width, okay, mm, uh, b-, b-, bottom width. So this is the discharge when the discharge is less than 14 cumecs. For discharge greater than 14 cumecs, तब डिस्चार्ज हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे, इस फॉर्मूला से। तब ट्रेपेजॉइडल, अ, क्रेस्ट टॉप विड्थ कितना होगा, अगर लेस देन 14 था तो 0.55 डी और ग्रेटर देन 14.55 अंडर रूट ऑफ एच प्लस डी। ये सारा हम न्यूमेरिकल में भी फिर से देखेंगे, जब इसका, अ, वर्टिकल ड्रॉप फॉल का न्यूमेरिकल करेंगे तो उसमें ये सारे फॉर्मूला के थ्रू हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये रहा हमारा वर्टिकल ड्रॉप फॉल। नेक्स्ट आ गया ये मॉन्टेक। तो मॉन्टेक किसका एक्चुअली मॉडिफाइड वर्जन है, Straight Glacis Fall का। Straight Glacis Fall में हमने अभी देखा कि ये जो Straight Glacis Fall था इसका ड्रॉबैक था, मैंने बोला ना इस जगह पे एनर्जी डिसिपेशन के वजह से यहाँ पे फ्लोर डिटोरियोरेट होगा। क्यों? क्योंकि फ्लोर में इसमें बहुत ज़्यादा गड्ढा हो जाने के चांस है, क्योंकि बहुत फोर्स में वाटर आ रहा है। तो इसी को रिजॉल्व किया है Montague Type Fall. मॉन्टेक ने क्या किया, इसको पैराबोलिक शेप दिया है। तो पैराबोलिक देने की वजह से आप देख सकते हैं, ये देखिए वाटर इजीली यहाँ डिसिपेट होगा। इसमें इस जगह का जो फ्लोर है डाउनस्ट्रीम है, इसमें ज़्यादा प्रेशर नहीं आएगा, इसमें फ्लोर खराब होने के चांसेस बहुत कम जा-, कम हो जाता है as compare to straight uh, sloping glacis. So this is known as Montague profile. इसीलिए इस, इस प्रोफाइल को, इस पैराबोलिक प्रोफाइल को, इस, इसको मॉन्टेग ने दिया, तो इसको मॉन्टेग प्रोफाइल भी कहा जाता है। इसमें, अ, स्ट्रेट ग्लेसेस में जो एनर्जी डिसिपेशन का चांस नहीं था, बट इसमें where energy dissipation Montague profile में इजीली हो सकता है। अब लास्ट आता है, ये होता है इंग्लिश फॉल या फिर बैफल वॉल। क्यों इसको इंग्लिश फॉल बैफल फॉल कहा गया है, देख सकते हैं आप, ये जो अपस्ट्रीम से वाटर फ्लो क्या आ रहा है, उसके बाद यहाँ पे छोटा-छोटा, आ, इस, इसमें बैरियर क्रिएट किया जाता है। छोटा-छोटा आप देख सकते हैं यहाँ पे बैफल वॉल बैरियर क्रिएट किया जाता है। इससे क्या होगा, वाटर ऐसे आएगा, इसके बाद फिर ये बैरियर के ऊपर से जाएगा, फिर बैरियर के ऊपर से जाएगा। इससे क्या होगा, इस बैरियर, दो बैरियर के बीच में एनर्जी बहुत ज़्यादा डिसिपेट हो जाएगा, ठीक है। एनर्जी जो वाटर का जो एनर्जी है, जो कि फ्लोर खराब, जो डाउन स्ट्रीम का जो फ्लोर है उसको खराब करने का टेंडेंसी रहता है, ये हमारा रिजॉल्व हो सकता है इस बैफल वॉल के थ्रू। तो इसीलिए यहाँ पे बैफल वॉल बनाया जाता है। जैसे कि हम लोग फिश लैडर पढ़ते हैं तो फिशेस को इजीली, अ, पास करने के लिए और वहाँ का जो वेलोसिटी वगैरह उसको रिड्यूस करने के लिए, जिससे कि फि-, फिश इजीली डाउन स्ट्रीम से अपस्ट्रीम भी जा सके, तो वैसे ही बैफल वॉल एनर्जी को डिसिपेट करने के लिए इस, क्योंकि अगर ये बैरियर से टकराएँगे वाटर, तो वाटर का जो फ्लो टकराने के बाद फ्लो का जो एनर्जी है वो धीरे-धीरे रिड्यूस हो जाएगा। इससे हमारा डाउन स्ट्रीम का फ्लोर है वो फ्लोर खराब होने के चांसेस कम हो जाएँगे। That's why baffle wall is created at the downstream, so to provided on the downstream to dissipate the energy of flowing water. इसीलिए बैफल वॉल, बैफल वॉल का is provided at a calculated height. इसका हाइट कितना हाइट में हम लोग वाटर को इजीली डिसिपेट कर सकते हैं, कितना डिस्चार्ज आ रहा है उसके रेस्पेक्ट में, उसका हाइट कैलकुलेट किया जाता है from the toe of the glacis, toe से, to ensure the formation of jump, जिससे कि जंप हो सके बैफल वॉल में। आप डायग्राम में देख सकते हैं ये वाटर ऐसे आया, यहाँ पे थोड़ा ऐसे जंप हुआ जिससे कि एनर्जी डिसिपेट हुआ इजीली और डाउन स्ट्रीम में फ्लो हो गया। तो, अ, ये था मेरा आज का वीडियो CANAL FALLS के ऊपर। आगे भी, अ, इसमें वीडियोस आएँगे, न्यूमेरिकल्स आएँगे, सो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल पे बने रहिएगा, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को, और ये जो बगल में बेल आइकन है इसको दबाइएगा, जिससे कि जब मेरा नोटिफिकेशन हो, जब भी मेरा वीडियोस आए आप तक जल्दी से जल्दी ये मेरा नोटिफिकेशन पहुँच सके वीडियोस का। ये कुछ रेफरेंसेस है जिससे कि मैं अपना स्लाइड बनाती हूँ, और मेरा पीपीटी, अ, जो कि आप लोग की इसके लिए आप लोग जिससे कि इजीली प्रिपेयर कर सके मेरे पीपीटी से, हम मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक दे देती हूँ, उम, जिससे कि आप मेरे पीपीटी को इजीली अवेल कर सके। So thank you dear all and thanks for watching. बने रहिए मेरे चैनल के साथ and thanks for supporting me.